हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma GK with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश डेली करंट अफेयर में आज हम 25 दिसंबर की सुबह से शाम तक की खबरें पढ़ने वाले हैं और आज जो खबरें हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। आप ये समझिए कि एक से दो क्वेश्चन आपका बनना ही है और अगर आप मेंस की दृष्टि से भी देखें तो मेंस की दृष्टि से भी ये उपयोगी है, तो आपको दोनों ही अच्छे से कर लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियोस का इन्फॉर्मेशन आप तक मिलता रहे। सबसे पहले फ्रेंड्स हम कल का क्वेश्चन देख लेते हैं कि आ, कल का क्वेश्चन क्या था। कल का क्वेश्चन मैंने आप लोगों को दिया था कि मध्य प्रदेश की दूसरी बड़ी नदी कौन सी है और मालवा की गंगा किसे कहते हैं। तो मध्य प्रदेश की दूसरी बड़ी नदी चंबल नदी है और मालवा की गंगा हम बोलते हैं क्षिप्रा नदी को। चूँकि मैं सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ क्योंकि वैसे तो मेरे एक दिन में तीन से चार वीडियो होते हैं, बस यही मेरा एक रहता है जिससे मैं आप लोगों से रूबरू हो पाती हूँ कमेंट के थ्रू। तो देखते हैं और कौन-कौन आंसर देता है। कुछ लोग बहुत अच्छे से आंसर देते हैं, रेगुलर देते हैं आंसर, उनके आंसर देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है और, और इस वीडियो बनाने का भी इंतज़ार रहता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि किसने आंसर दिया है। राम भजन पनिका ने आंसर दिया है। इसके अलावा सु, सुनील कुशवाहा ने आंसर दिया है, आमिर खान ने भी सही आंसर दिया है, जागृति विश्वकर्मा, जागृति विश्वकर्मा का पहली बार कमेंट है, जागृति विश्वकर्मा, गोपाल धाकड़ नीमन, रोबिन्स वर्मा, सानू ओझा। रोबिन्स वर्मा ने बहुत अच्छे से आंसर दिया है कि मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी नर्मदा है जिसकी लंबाई मध्य प्रदेश में दस सौ सतहत्तर किलोमीटर है। दूसरी सबसे बड़ी नदी चंबल नदी है जिसकी लंबाई नौ सौ तिरपन किलोमीटर है। मालवा की गंगा क्षिप्रा है। रजनी सेन ने भी आंसर दिया है कि मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी चंबल है और इसकी लंबाई नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है। इसे चरमावती के नाम से जानते हैं और उद्गम इंदौर के महू तहसील की जानापाव पहाड़ी से हुआ है। अभिजीत ने भी सही आंसर दिया है, आकांक्षा सोनी ने सही आंसर दिया है, नीरज चौहान ने भी सही आंसर दिया है, अनुराधा सिंह ने भी सही आंसर दिया है, प्रकाश सोलंकी, धर्मेंद्र जाटव, मंगल सिंह, हरवेंद्र मेहरा, वीरेंद्र शर्मा, रतन सिंह भूरिया, सुरेश गोडे, सुरेश गोडे ने भी बहुत अच्छे से आंसर दिया है। तो इस प्रकार इन सभी लोगों ने आंसर दिए हैं। अब हम देखते हैं कि हमारा आज का प्रश्न क्या है जो आप लोगों को कल जिसका आंसर देना है। आज का प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है और प्रदेश की पहली ई लाइब्रेरी कौन सी है जिसे नेत्रहीन छात्रों के लिए आ, मतलब पहली प्रदेश की पहली जो ई लाइब्रेरी है वो कहाँ खोली गई, नेत्रहीन छात्रों के लिए जिसको खोला गया। तो प्रदेश की पहली ई लाइब्रेरी कहाँ है, नेत्रहीन छात्रों के लिए कहाँ आरंभ की है और कब आरंभ की है, ये कहाँ भी कर लीजिएगा और कब भी कर लीजिएगा। तो कहाँ हुई और कब हुई, तो दोनों का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
तो चलिए देखते हैं पहला आंसर क्या है। आज बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक वीडियो देखिएगा, बहुत अच्छे से समझिएगा, यहीं की यहीं आपको याद हो जाएगा। पहला क्वेश्चन है, सीएम सिटीजन केयर योजना की शुरुआत मुख्यमंत्री जी द्वारा कब की गई? तो आपको याद रखना है कि सीएम सिटीजन केयर योजना की शुरुआत 25 दिसंबर को अटल जी के बर्थडे पे की गई है। और क्या है मैं आपको बता देती हूँ क्या होगा इसमें सीएम सिटी में। जैसे कि आप आधार कार्ड, अगर आपको आधार कार्ड की एक फ़ोन पे जानकारी देना है, एक आधार कार्ड के द्वारा आपकी जाति प्रमाण पत्र और आपका आय प्रमाण पत्र आपके व्हाट्सएप पे आ जाएगा। मतलब जैसे कि बीच में आपको परेशान होना पड़ता था, बनता नहीं था, चक्कर काटने पड़ते थे बच्चों को जिनका बना नहीं है, तो अब वो परेशानी मुख्यमंत्री जी द्वारा सॉल्व कर दी गई है इस, इस योजना के नाम से, सीएम सिटीजन केयर योजना के नाम से। और अब आपको केवल आधार कार्ड की जानकारी देना होगा, उससे, उसके द्वारा ही आपको आय जाति प्रमाण पत्र आपके मोबाइल में मिल जाएंगे और भी इम्पोर्टेंट जो डॉक्यूमेंट्स रहते हैं वो आपको आपके मोबाइल पे मिल जाएंगे। इस योजना से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो मैंने अलग-अलग क्वेश्चन फॉर्म में लिख दी हूँ, वो मैं आपको बताती हूँ। सीएम सिटीजन केयर योजना की शुरुआत कहाँ से की गई? पहला हमने कहा था कब की गई, दूसरा है कहाँ से की गई। पहला 25 दिसंबर को, दूसरा की गई होशंगाबाद के बावई ग्राम पे। बावई का नाम आपने सुना होगा, माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म यहाँ पे हुआ था, छोटे से ही जीवन परिचय हम इनका सुनते आए हैं। तो सीएम सिटीजन केयर योजना की शुरुआत कहाँ से की गई? होशंगाबाद के बावई से की गई। याद रखिएगा 25 दिसंबर को की गई, होशंगाबाद के बावई से की गई। एक फ़ोन पर नागरिकों की सेवाएं देने वाला प्रथम राज्य कौन सा बन गया है? तो एक फ़ोन पर नागरिकों को सेवाएं देने वाला प्रथम राज्य कौन सा बन गया है? मध्य प्रदेश बन गया है। एक फ़ोन पर नागरिकों को सेवाएं देने वाला प्रथम राज्य कौन सा बन गया है? मध्य प्रदेश बन गया है। इसका मतलब क्या है, ये पूरा डिटेल मैंने दी हूँ कि मात्र आधार कार्ड की जानकारी देकर घर बैठे आप सभी जनोपयोगी सेवाएं प्राप्त कर सकते हैं। आपको क्या करना है, एक सौ इक्यासी नंबर पर फ़ोन करना है। आ, आ, एक, एक सौ इक्यासी नंबर पर आप कॉल करेंगे, वहाँ पे अपने आधार कार्ड की जानकारी देंगे, उसके ही थ्रू आपका जो जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र और भी जो जनोपयोगी सेवा के जो डॉक्यूमेंट्स रहते हैं वो आपके मोबाइल में आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के जो शुरू के क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में अफ्रीका के जंगलों की तरह कर सकेंगे वन्य जीवों का दीदार? मतलब मध्य प्रदेश का ऐसा कौन सा टाइगर रिजर्व है जिसमें अफ्रीका की तरह कर सकेंगे? अफ्रीका में क्या होता है, बलून के द्वारा ऊपर उड़ जाते हैं, ऊपर से ही आप वन्य जीवों को देख सकते हैं, क्योंकि नीचे से तो हम उनको पास जाके नहीं देख सकते हैं, लेकिन ऊपर से उनकी जो गतिविधियां हैं, अगर हम ऊपर उड़ रहे हो तो ऊपर से आसानी से देख सकते हैं। तो किस टाइगर रिजर्व में ऐसा किया गया? तो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो है वहाँ पे हम अफ्रीका के जंगलों की तरह वन्य जीवों का दीदार कर सकते हैं।
इसी से संबंधित तीन क्वेश्चन इसी से संबंधित मैंने बनाए हैं क्योंकि अलग-अलग तरीके से ये पूछे जा सकते हैं। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में हॉट एयर बलून सफारी का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में जो हॉट एयर, हॉट एयर देखिए जैसे कि ये बलून है और इसमें हॉट एयर भर दी तो अब ये ऊपर उड़ेगा, तो ये शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? जो अभी अभी अपन ने ऊपर पढ़ा है कि अफ्रीका की तर्ज पर वन्य जीवों का जो गतिविधियों का लुत्फ ले पाएंगे, तो ये शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? शुभारंभ किया गया है वन मंत्री विजय शाह द्वारा शुभारंभ किया गया। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में हॉट एयर बलून सवारी सफारी का शुभारंभ वन मंत्री विजय शाह द्वारा किया गया, ये भी याद रखिएगा। अब है कि जो हॉट एयर जो बलून सफारी का लाइसेंस के लिए जो है इसको 12 साल पहले ही भारत की कंपनी इस स्काई वर्ल्ड जो कंपनी को इसका लाइसेंस दे गया दे दिया गया था, जो अब जाके पूरा हुआ है। तो ये याद रखिएगा तीनों क्वेश्चन इससे संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पीएम किसान सम्मान निधि के तहत आज अठारह हज़ार करोड़ रुपए वितरित किए गए किसानों के खाते में। सागर के देवरी में मध्य प्रदेश के 9 करोड़ किसानों को इसका लाभ मिला है। और ये कहाँ संबोधित किया मोदी जी द्वारा? मोदी जी भी वीडियो कॉलिंग पे संबोधित हुए और मोदी जी भी आए और हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं वो भी आए। सागर के देवरी में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ही उसके तहत पीएम किसान सम्मान निधि के तहत अठारह हज़ार करोड़ रुपये वितरित किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उमंग 2020 का आयोजन कहाँ कहाँ शुरू हुआ है? उमंग 2020, उमंग 2020 का आयोजन कहाँ से शुरू हुआ है? उमंग जैसे कि मैंने आपको थोड़े दिन पहले बताया था जब ये प्रोग्राम का लॉन्चिंग चल रहा था कि जो पलास रेसिडेंसी है वहाँ पे एक फूड का मतलब वो बहुत अलग-अलग प्रकार के व्यंजन आएंगे, उसका स्टॉल लगेगा, तो और ये नाबार्ड के सहयोग से लग रहा है, तो वही है, इसको उमंग 2020 नाम दिया गया। उमंग 2020 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ? तो भोपाल का पलास रेसिडेंसी परिसर है वहाँ पर इसको शुरू किया गया। मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम द्वारा नाबार्ड के सहयोग से इसको आरंभ किया गया। कहाँ पे? मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम द्वारा नाबार्ड के सहयोग से आरंभ किया गया। तानसेन संगीत समारोह कब से कब शुरू होगा? तानसेन संगीत समारोह 26 दिसंबर को, छब्बीस दिसंबर से शुरू होगा ग्वालियर से, ग्वालियर में होगा ये तानसेन संगीत समारोह। इसकी थीम क्या होगी? शिवपुरी की सिंधिया छतरी की थीम पर ये आरंभ होगा 26 दिसंबर ग्वालियर में। 25 दिसंबर को अटल जी की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो आज जो निकला है 25 दिसंबर को, उस दिन अटल जी की छियानवेवीं जयंती बनाई मनाई गई है। कौन सी मनाई है? छियानवेवीं जयंती मनाई गई है। अटल स्मारक कहाँ बने बनेगा? तो अटल स्मारक ग्वालियर के न्यू सिटी सेंटर में बनेगा। अटल स्मारक कहाँ बनेगा? ग्वालियर के न्यू सिटी सेंटर में बनेगा। संग्रहालय उनके स्कूल में बनेगा। ये दोनों और भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तानसेन सम्मान 2020 किसको दिया जाएगा? अभी तानसेन समारोह के दौरान महाराष्ट्र के संतूर वादक है पंडित सतीश व्यास, उनको दिया जाएगा और इसमें 2 लाख रुपए और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है कि राजा मानसिंह तोमर सम्मान किसे दिया जाएगा? राजा मानसिंह तोमर सम्मान 2020 का भोपाल के अभिनव कला परिषद को दिया जाएगा और इसमें 1 लाख रुपए की राशि, नारियल और प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा।
तो इस प्रकार से तानसेन सम्मान किसको दिया जाएगा? तानसेन सम्मान महाराष्ट्र संतूर वादक पंडित सतीश व्यास को दिया जाएगा दो लाख रुपए और राजा मानसिंह तोमर सम्मान भोपाल के अभिनव कला परिषद को दिया जाएगा एक लाख रुपए। ये दोनों ही क्वेश्चन याद रखिएगा। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन और, और ये हमारे आज के प्रश्न, इनका आंसर ज़रूर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप मध्य प्रदेश का सामान्य ज्ञान पाँच हज़ार वन लाइनर लेना चाहते हैं तो ये ले सकते हैं आप, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ये बारह सौ प्रश्नों का संग्रह है विज्ञान का हस्तलिखित वन लाइनर, ये भी आप खरीद सकते हैं। इसके अलावा एक और सूचना, अगर आपने अभी तक Unacademy ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। Unacademy बहुत ज़्यादा फ़ायदे आपको देने वाला है, बस आपको ये रेफरल कोड याद रखना है अपने ये फ़ायदे को अनलॉक करने के लिए। इसके बहुत सारे प्लान आपको मिलने वाले हैं। इसमें 500 प्लस Free Live Classes आपको हर सप्ताह मिलेंगी। 50 प्लस टॉप एजुकेटर के आपको आप द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा। अलग अलग चार एग्जाम्स के लिए आपको तैयारी कराई जाएगी। Free Live क्विज रहेगा, ट्वेंटी थाउजेंड प्लस क्वेश्चन आपको कवर कराए जाएंगे। डेली टी ट्वेंटी सीरीज़ आपको कराई जाएगी। सोमवार से शनिवार आठ बजे ये रहेगा टॉप एजुकेटर के द्वारा। इसके अलावा ये सभी टॉप एजुकेटर हैं जिनके द्वारा आप पढ़ाई करेंगे। फ्री जो आप डेली Free Live क्लास ले सकते हैं जिससे आप एजुकेटर के से इंटरेक्ट हो सकते हैं और अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। टेस्ट दे के आप मॉक टेस्ट देख सकते हैं। टेस्ट दे के आपके पास एक स्कोर कार्ड आ जाएगा जिसके द्वारा आप अपना एनालिसिस कर सकते हैं और, और भी जो टॉप स्टूडेंट्स हैं उनके साथ कॉम्पीट कर सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी रैंक कैसी है। दिन ब दिन जितना ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे उतना ज़्यादा आपकी स्थिति और इम्प्रूव होगी। आपको क्या करना है, आपको कोर्स अपना नाम ढूंढना है, सॉरी Unacademy ऐप इंस्टॉल करना है, अपना कोर्स सिलेक्ट करना है। इसके अलावा Akanksha.GK कोड डाल को आपको उसको रेफरल कोड डाल देना है ताकि जिससे आपको टेन, अगर आप Unacademy का subscription लेते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाए। Okay friends, thank you.